Hello viewers, today my next topic is map and its type. ठीक है, तो इस मैप के through I am going to explain you what is the properties और what is the features of this map. तो सबसे पहले हम इंडिया के मैप को देखते हैं, है ना। तो आपके जो राइट साइड पे होता है वो कौन सा डायरेक्शन होता है? ईस्ट। आपके लेफ्ट साइड में होता है वेस्ट, टॉप पे होता है north and bottom is south. ठीक है, तो जो नॉर्थ का एरिया है, नॉर्थ से लेके ईस्ट तक एक पहाड़ की संग्रह है ना, देयर इज माउंटेन, और माउंटेन्स कैसे है? पहाड़ों से घिरा हुआ है। तो नॉर्थ से लेके ईस्ट पार्ट में हमारे पास माउंटेन्स की रेंज है जिसको हम कहते हैं हिमालयन रेंज। ठीक है, उसके बाद आपके वेस्ट और नॉर्थ के एरिया में आपको मिलेगा ग्रेट इंडियन डिजर्ट जिसको हम कहते हैं थार डिजर्ट। मतलब एक इंडिया एक ऐसा लैंड फॉर्म है, इंडिया एक ऐसा लैंड है जहाँ पर हर तरह का फिजिकल फीचर आपको मिलेगा। कहीं आपको स्नो कवर्ड माउंटेन मिल रहा है in which direction? North direction. कहीं आपको डिजर्ट मिल रहा है that is in west direction. कहीं आपको प्लेन मिल रहा है, ठीक है, ये क्या है? नॉर्दर्न प्लेन है, ठीक है। और कहीं आपको प्लेट्यू मिल रहा है। प्लेट्यू क्या होता है? जिसको हम कहते हैं टेबल लैंड, मतलब जब पहाड़ जो है घिसने लगते हैं उसकी चोटियाँ, है ना, जैसे कि ये पहाड़ है और जब धीरे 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 ये घिसने लगता है तो it become a table land. ठीक है, तो इसी को हम कहते हैं प्लेट्यू। फिर इसके ईस्ट में है बे ऑफ बंगाल और वेस्ट में है अरेबियन सी। ठीक है, फिर इसके जो है साउथ डायरेक्शन में कई तरह के आइलैंड का ग्रुप है जिसको हम कहते हैं, आपके ईस्ट में कौन सा है? अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, और आपके जो वेस्ट में है आपके लक्षद्वीप आइलैंड का ग्रुप है। क्यों ग्रुप कहा जाता है? क्योंकि कई सारे छोटे छोटे आइलैंड मिक्स यहाँ पे आपको मिलते हैं। आइलैंड क्या होता है? ऐसा लैंड का एरिया जिसके चारों तरफ क्या होगा? वाटर होगा। ठीक है, इंडिया का साउथ पार्ट एक पेनिनसुला है। क्यों पेनिनसुला है? क्योंकि इसके तीन तरफ, पेनिनसुला वो होता है जिसके लैंड के तीन तरफ वाटर होता है और एक तरफ लैंड होता है। आप यहाँ देखो बे ऑफ बंगाल है, साउथ में इसके इंडियन ओशन है, है और वेस्ट में इसके अरेबियन सी है। तो इंडिया का जो साउथ पार्ट है this is a peninsula. India एक सब कॉन्टिनेंट भी है क्योंकि ये अपना जो बाउंड्री है वो तीन कंट्री के साथ शेयर करता है, and that is Nepal, Bhutan और पाकिस्तान। इसी के कारण इसको कहा जाता है India also a subcontinent. ठीक है, आपको पता है जहाँ समुद्र होंगे, जहाँ सीज होंगे, वहाँ बीचेस होंगे, वहाँ घाट भी बनते हैं। तो इंडिया के पास लार्जेस्ट घाट है। एक जो ईस्ट में है उसको हम कहते हैं ईस्टर्न घाट, और एक जो है वो वेस्ट में है जिसको हम कहते हैं वेस्टर्न घाट। ठीक है, घाट क्या होते हैं? जो बैंक होते हैं रिवर्स के, जो बैंक होते हैं वाटर बॉडीज के साइड में। ठीक है, now I am going to define you about its type.
तो जो, अब now I am going to define you the type of map. Map क्या होता है? एक फ्लैट रिप्रेजेंटेशन होता है जिसको हम कागज पे शो करते हैं या एक शीट पे शो करते हैं उस लैंड के पूरे स्ट्रक्चर को। तो अभी नेक्स्ट पार्ट मैंने अपने अभी पहले बताया था कि कौन-कौन सा फीचर्स आपके इंडिया में है। अब इंडिया के मैप को हम तीन type में डिवाइड करेंगे। First is physical map. Physical map means जो उसका लैंड फॉर्म दिखाए कि मतलब नॉर्थ में इसके क्या है, माउंटेन्स है, ईस्ट और वेस्ट में इसके घाट है, है ना, वेस्ट में इसके डेजर्ट है, है ना, और साउथ में इसके वाटर बॉडीज है। तो ऐसा मैप जो उसका लैंड का स्ट्रक्चर बताए कि किस जगह पे माउंटेन्स है, किस जगह पे डेजर्ट है, किस जगह पे वाटर बॉडीज है या प्लेन एरिया या प्लेटिव एरिया है, जो इस तरह का स्ट्रक्चर को पूरा शो करता है एक मैप में, तो that become the physical map. ठीक है, there is another type of map that is known as political map. Political map क्या होता है? जो स्टेट्स को दिखाता है। ठीक है, जैसे कि यहाँ, यहाँ you can see here, ऐसे ऐसे करके आपको पूरा डिवीज़न मिलेगा, है ना। तो इस तरह का जो डिवीज़न मिलेगा तो ये क्या कर रहा है, आप देखो जम्मू एंड कश्मीर अलग है अपने बाउंड्रीज की वजह से, हम नेपाल इंडिया से अलग है इस लाइन की वजह से, पाकिस्तान अलग है इस लाइन की वजह से, तो हर एक स्टेट आपको इसमें अलग-अलग दिखेगा, है ना। तो वो मैप जो स्टेट दिखाए, फॉर एग्जांपल जैसे कि उत्तर प्रदेश है ना, मध्य प्रदेश दिखाए, तो जो ऐसा मैप जो पूरे स्टेट का बॉर्डर दिखाए, है ना, स्टेट का एरिया दिखाए with boundaries. For example Nepal का बॉर्डर आप देख सकते हो, पाकिस्तान का बॉर्डर, तो ऐसे मैप को है हम कहते हैं पॉलिटिकल मैप। ठीक है, आप कभी-कभी देखते होगे न्यूज़ में कभी दिखाता है क्लाउड, है ना, धूप और तेज बारिश दिखाता है, तो कभी दिखाता है कि बादल में जो है क्या है, सन है, है ना, कि मतलब सन छुपा हुआ है, सनी डे है ना, क्लाउडी डे है। कभी दिखाता है बहुत तेज सनशाइन हो रहा है, ये कभी दिखाता है कि बहुत तेज बारिश हो रही है। तो जब ऐसे क्लाइमेट को दिखा दिया जाए, है ना, क्लाइमेट की कंडीशन को दिखा दिया जाए या वेदर को दिखाया जाए जिस मैप में, उसको हम कहते हैं थेमेटिक मैप। ठीक है, और ये है आपका पॉलिटिकल मैप। तो फिजिकल मैप क्या होता है, जो लैंड के बनावट को शो करे किस एरिया में क्या चीज़ है, तो उसको हम कहते हैं फिजिकल मैप। पॉलिटिकल मैप क्या होता है, जिसमें स्टेट्स या कंट्री अपने बॉर्डर के को शो करे और वो बॉर्डर की वजह से अलग दिखे, तो ऐसे मैप को हम कहते हैं पॉलिटिकल मैप। और जिस मैप में हम मैप वही होते हैं, बस उसमें शो करने की चीज़ें अलग-अलग होती है। तो जब हम उसका स्ट्रक्चर देखते हैं तो वो बन जाता है, उसका लैंड फॉर्म के फीचर देखते हैं तो वो बन जाता है फिजिकल मैप। जब हम स्टेट देखते हैं, उसकी बाउंड्रीज देखते हैं या कंट्री देखते हैं उसकी बाउंड्री देखते हैं, तो वो बन जाता है पॉलिटिकल मैप। और जिस, जब उसी मैप में हम इन सब के अलावा ये देखते हैं कि वेदर में क्या-क्या चेंजेस हो रहा है, कहाँ सनशाइन है, कहाँ क्लाउड है, कहाँ सनी डे है, कहाँ क्लाउडी डे है, ये सारी चीज़ें जब देखते हैं तो that becomes the thematic map. ठीक है, तो आज के लिए मेरा वीडियो यहीं फिनिश होता है। If you like my video please like, share and subscribe it. Thank you.